दो साल बाद चार धाम यात्रा चली थी उत्राखंड में और जैसे अनुमान लगा जा रहा था कि साल सारे रिकोर्ड तोर दे गिये यात्रा उमीद से भी ज़्यादा भीड आने की सम्भावना थी इस यात्रा में और ऐसा ही हो रहा है नमस्कार दोस्तो स्वागत करता हूँ मैं नवीन कुमार एक और नई वीडियो के साथ आप सभी का डिवाइन स्टोरी यूटूब चैनल पर दोस्तो आज का मेरा अपडेट आप सभी के लिए केदारनाध धाम से है कि कैसे आप दर्शन कर सकते हैं कितनी भीड है इस समय दाम में और कितनी लंबी लाइने लग रही हैं कितना समय लग रहा दर्शनों में कैसा मोसम है इस समय केदारनाध धाम में तो ये टॉपिक आज मैं आप सभी को बताना चाहूंगा इस वीडियो के दोरान दोस्तो इस साल चार धाम यात्रा में जो है लाखो तीर्थ यात्री दर्शन कर चुके हैं अब तक और अभी जून मंत में उमीद है जो है पिछले हर सालों के रिकॉर्ड जून के इस जून में तोड़े जा सकते हैं केदारनाथ यात्रा के और जो है यात्री हर दिन जो है लगातार भारी संख्या में यहां केदारनाथ धाम में पहुंच रहे हैं मोसम की बात करें दोस्तों तो मोसम बरफ जो है मंदिर के आसपास इस समय पर नहीं है बारिस लगातार डेली होती है शाम के समय और यात्रा ट बारिश के दुरान भी तीर्थ्यात्री बड़ी असानी से अपने भक्ती भाव के साथ जो है बावा के दर्शनों के लिए पहुँच रहे हैं। बारिश के दिनों में यहां रिस्की रहता है यात्रा करना इसलिए अब भीड कम हो गई है। कोई भी भग्त जून के लास्ट में यात्रा करना चाहता है या जुलाई के फर्स्ट वीक में यात्रा करना चाहता है। तो वो बड़ी असानी से कर सकता इस समय पर भीड बहुत कम आपको देखने को मिलेगी। और बड़ी सुईदा के साथ जो है आप दर्शन कर सकते हैं मौसम का थोड़ा सा जायजा लेकर यात्रा कीजिएगा। और इपास आप बनवा के लेके जा सकते हैं और मैं आपको एक अपडेट बताना चाहूंगा। कुछ यात्री हमारे गए थे उन्होंने हमें बताया कि रस्ते में कहीं पर भी इपास चेक नहीं हो रहा है। जो है यात्री इपास लेकर जा रहे हैं या नहीं लेकर जा रहे हैं सभी भगत के दानाध धाम तक पहुँच रहे हैं और सभी के दर्शन जो है वहाँ पर किये बढ़ी असानी से हो रहे हैं। इसलिए जो भी भगत अभी जून के लास्ट में या जुलाई में प्रोग्राम बनाना चाहता है यात्रा करना चाहता है के दानाध धाम में पहुचना चाहता है तो वह अपना प्लान बनाकर यात्रा के लिए आ सकता है और इस समय जो है भीड कम होने के कान प्राइज में भ हरहन महादेव जैश्री के दार